नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं HP LT commission 2021 के लिए उन महत्वपूर्ण टॉपिक्स को जिनको अब लास्ट टाइम आपको एक बार देखने की जरूरत है। I hope आप सब लोगों की तैयारियां बहुत ही बेहतरीन होंगी और पिछले लगातार चार पांच महीनों से आप इस परीक्षा की तैयारियां कर रहे हैं। अब समय उसको एग्जीक्यूट करने का आ गया है। ज्यादा चीजें अब लास्ट के दिनों में बिल्कुल भी नहीं देखनी है। जो चीजें आपने बिल्कुल अभी तक कर ली हैं उन्हीं चीजों को आपने एक बार फिर से फोकस करना है और ये जब चीज आप करेंगे तो डेफिनेटली आपका पेपर बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि अगर आप लास्ट के टाइम में कुछ एक्स्ट्रा देखने जाते हैं तो आप जो पहले की नई चीजें हैं उनको कहीं ना कहीं भूल जाएंगे। तो इसलिए एक बार मैं ब्रीफ में आपको सिंपल सा पूरा का पूरा सार आपको बता देता हूं कि किस तरीके की जो परीक्षा है वो आपको पूछी जाएगी, खासकर आपका लिटरेचर पोर्शन और आपका जो ग्रामर पोर्शन है, बाकी जो चीजें आती हैं वो सारा हल्का हल्का मैं बताने की कोशिश इसमें करूंगा। सबसे पहले जो आपको प्रश्न पूछा जाता है, देखिए ये तो आपको रहेगा आपका आदिकाल से शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले कभी कभार आपको भाषा से रिलेटेड प्रश्न भी पहले ही रख दिया जाता है। तो भाषा के संदर्भ में विद्वानों के क्या क्या मत हैं कि उन्होंने क्या क्या डेफिनेशंस दी हैं भाषा के बारे में, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। डेफिनेटली यहां से एक प्रश्न बनता है। भाषा के बारे में कामता प्रसाद गुरु की परिभाषा क्या रही है, बाबूराम सक्सेना क्या कहते हैं, पांडुरंग गुणे क्या कहते हैं, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। साथ ही साथ डॉक्टर भोलानाथ तिवारी क्या कह रहे हैं ये भी याद रखिए, देवेंद्र नाथ शर्मा क्या कहते हैं, इसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। भारतीय काव्य शास्त्र के अलावा जो पाश्चात्य चिंतक रहे हैं आपके, उन्होंने भाषा के बारे में क्या चीजें कही हैं, ये चीज भी इंपॉर्टेंट है। एक प्रश्न आपको ऐसा पूछा ही पूछा जाता है। फिर भाषा से रिलेटेड कुछ और चीजें आती हैं कि भाषा के तत्व कौन कौन से हैं। फिर इसके अलावा भाषा के तत्वों से आप जब और आगे बढ़ेंगे तो वहां पर आपको कौन सी चीजें याद रखनी है, वहां पर आपको ध्यान में रखना है कि जो आपकी हिंदी भाषा है उसके जो विकास क्रम की बात आती है वो कैसे कैसे हिंदी भाषा का विकास हुआ। देवनागरी लिपि से एक आधा प्रश्न आपको पूछा जा सकता है कि उसके जो सुधार के काम किए वो किस किस ने किए हैं, ये चीज भी ध्यान रखना है। पंचम अक्षर के स्थान पर जो अनुस्वार का प्रयोग ये किसने माना था, ऐसे प्रश्न आपको बन सकते हैं। देवनागरी लिपि से भी आपको ध्यान में रखना है। तो लास्ट रीडिंग अगर आप देना चाह रहे हैं तो इन इन टॉपिक्स को एक बार जरूर आप रीड कीजिए जो इस वीडियो में मैं आपके सामने बताने वाला हूं। इसके अलावा देखिए, जब आप विकास क्रम भाषा की बात करेंगे तो जो आपका प्राचीन संस्कृत से लेकर के आधुनिक हिंदी तक ये सारी चीजें आपको थोड़ा थोड़ा ध्यान में रखनी है कि हमारी जो भाषा है वो किस परिवार के अंतर्गत आती है, भारोपीय परिवार के अंतर्गत आती है। उसके आगे आप दो भाग मानते हैं, कौन कौन से आते हैं, सतम और केतुम, सतम वर्ग के अंतर्गत हमारी भाषा आती है। फिर उसके अलावा जो इसके कितने चरण हैं, तो तीन चरणों में बांटा गया है आपका, प्राचीन हो गया, मध्यकालीन हो गया और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं होगी। इन तीनों के अंतर्गत जो पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, संस्कृत वगैरह वगैरह आती हैं, इनको कभी कभार क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा जाता है। तो एक तो इनका समय जो टाइम पीरियड है वो आपने ध्यान रखना है, उसको जरूर पढ़ के जाना है लास्ट के टाइम में। एंड साथ ही साथ पाली के बारे में विद्वानों के क्या मत है, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी आपने देखना है। पाली में जो त्रिपिटक ग्रंथ आते हैं उनमें क्या क्या चीजें शामिल हैं उसके बारे में भी ध्यान रखना है। फिर अपभ्रंश के बारे में आपको थोड़ी सी चीजें ध्यान रखनी है कि अपभ्रंश के लिए अलग अलग विद्वानों ने कौन कौन से शब्द दिए हैं, वहां से भी एक प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछा जाता है। अपभ्रंश साहित्य हालांकि आपका बाद में भी आता है जब आप आदिकाल में पढ़ेंगे, लेकिन जब भाषा के विकास क्रम की बात आती है तो वहां पर भी आपको अपभ्रंश से एक आधा प्रश्न पूछे जाने की संभावना बन सकती है। इसके बाद आप आगे बढ़ जाएंगे, आप पहुंचेंगे आपके आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं से। आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं में आप क्या देखते हैं, आपको देखने को मिलेगा कि आप वहां पर किन किन चीजों को फोकस करेंगे। सबसे पहली बात तो यह है कि आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं में सबसे पहले आप भाषा को जो क्षेत्र के आधार पर इसको विभाजित करेंगे कि कौन कौन से हिंदी भाषी राज्य हैं, कौन से अहिंदी भाषी राज्य हैं और इनको किस श्रेणी में रखा गया है। क श्रेणी के अंतर्गत कौन से आते हैं, ख के अंतर्गत कौन से आते हैं और ग श्रेणी के अंतर्गत कौन कौन से राज्य आते हैं, ये चीज भी आपको ध्यान में रखनी है। जब ये चीज आपने कर ली, फिर आप पहुंचेंगे अपने अपभ्रंशों के, जो आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं की मैं बात कर रहा था, तीन अपभ्रंश रहे जिनसे हमारी हिंदी की 18 बोलियां निकलती हैं। वो कौन कौन से अपभ्रंश रहे हैं? शौरसेनी, मागधी, अर्धमागधी। इन तीनों अपभ्रंशों से जो जो भी आपकी उपभाषाएं हैं और उन उपभाषाओं की कुछ एक बोलियां हैं, उन बोलियों के बारे में भी आपको ध्यान में रखना है। डेफिनेटली यहां से एक प्रश्न आपको पूछा जाता है। तीन जो प्रमुख बोलियां हैं जो आपको जरूरी है पढ़ना, वो है आपका अवधी, अवधी के बाद आती है आपकी ब्रजभाषा एंड कौरवी। इन तीनों के बारे में कुछ कुछ चीजें आपको डेफिनेटली याद रखनी है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है देखना, इनको एक बार जरूर पढ़िए। इनके जो बोली क्षेत्र हैं, बोलियों की जो उपबोलियां हैं या फिर जो अन्य बोलियां हैं, उनके बारे में जरूर पढ़ के जाना है। वहां से एक प्रश्न पूछा जा सकता है। इनके जो बोली क्षेत्र हैं वहां से भी प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछा जाएगा। इनकी संख्या कितनी है ये भी आपको ध्यान में रखनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न यहां से बनता ही बनता है देखना। इसके बाद जब आप और आगे पहुंच जाएंगे, फिर आएगी हिंदी की संवैधानिक स्थिति। आप देखते हैं यहां से अक्सर एक प्रश्न बनता है कि किस अनुच्छेद में कौन सी चीज है। अक्सर वैसे तो 343 से 351 को ही रखा जाता है, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा इसके बारे में और डीप जाके पढ़ना है कि 343 से 351 में जो जो अनुच्छेद आते हैं उनमें क्या चीज वर्णित है। लेकिन 343 से 51 के अलावा कोई और भी अनुच्छेद ऐसे तो नहीं है जहां पर आपका हिंदी का जिक्र मिलता है। कब इसको राजभाषा का दर्जा दिया गया, ये चीज भी जरूर पढ़ के जाना है। एंड साथ ही साथ आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं शामिल की गई हैं, किस अनुच्छेद में किस भाषा को जोड़ा गया है, या सॉरी किस संविधान संशोधन में किस भाषा को जोड़ा गया है, ये चीज भी आपको डेफिनेटली याद रखनी है। फिर इसके बाद एक चीज और आती है जो आपका ये चीज हो गया, संवैधानिक स्थिति आपने याद रख ली। आठवीं अनुसूची में शामिल कौन कौन सी हैं, कौन कौन सी नहीं है, ये चीज भी आपने कर ली। क श्रेणी, ख श्रेणी, ग श्रेणी के राज्य, राजभाषा आयोग, यहां से कभी कभार एक प्रश्न बन सकता है, इस चीज को भी आपने डेफिनेटली याद रखना है। तो यहां पर आपका जो भाषा वाला पोर्शन है कहीं ना कहीं वो लगभग कंप्लीट हो जाता है। यहां पर देखिए क्या क्या चीजें हैं जो भाषा से थी। एक तो आपको भाषा के बारे में जानकारी होना चाहिए कि भाषा कैसे कैसे बनती है, भाषा के तत्व कौन कौन से हैं, है ना, भाषा की विशेषताएं क्या हैं, ये चीज आपको डेफिनेटली पूछी जाती है। फिर इसके अलावा भाषा की परिभाषाएं अलग अलग विद्वानों ने दी हैं, पाश्चात्य विद्वानों ने और भारतीय विद्वानों ने, एक प्रश्न वहां से भी रखा जाता है। फिर भाषा की जो संवैधानिक स्थिति है ये जरूर रखनी है याद, यहां से प्रश्न बनेगा ही बनेगा, ठीक है। फिर हिंदी की जो उपभाषाएं, उपबोलियां, अन्य बोलियां रही हैं, उसके जो बोली क्षेत्र रहे हैं वो डेफिनेटली याद रखना है। पत्राचार के आधार पर हम कितने भागों में हिंदी भाषा को विभाजित करते हैं ये भी आपको ध्यान में रखना है। पहला चैप्टर आपका लगभग ये मेन टॉपिक्स हैं। फिर आता है आपका जो इसके बाद हिंदी के लिटरेचर की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आएगा इतिहास लेखन, नामकरण इत्यादि इत्यादि। तो नामकरण से रिलेटेड एक प्रश्न डेफिनेटली पूछा जाता है, हिंदी साहित्य इतिहास, है ना, किसने, पहले तो यही बात आएगी किस शीर्षक से लिखा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, है ना। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास, उसके बारे में थोड़ा सा ज्यादा पढ़ के जाना है। बाकी इतिहासों के बारे में आपको डेफिनेटली इतना सा प्रश्न पूछा जरूर, जरूर जाएगा कि कौन से इतिहासकार ने कौन सा इतिहास लिखा है, पहला इतिहास किसने लिखा, है ना, हिंदी भाषा में पहला इतिहास किसने लिखा, किसने आधा इतिहास लिखा, किसी ने दूसरा इतिहास लिखा, किसी ने कुछ अलग इतिहास लिखे हिंदी साहित्य के, किसी ने भूमिका लिखी, किसी ने आदिकाल लिखा। ये जो जितने भी इतिहास ग्रंथ है, ये प्रश्न आपको एक प्रश्न डेफिनेटली यहां से पूछा जाता है। जब ये चीज हो गई उसके बाद आप और आगे बढ़ेंगे, फिर इतिहास जो लिखे तो गए, लेकिन उस इतिहास को लिखने के लिए किस पद्धति को अपनाया गया इतिहास लेखकों के द्वारा, है ना, उस पद्धति के बारे में भी आपको ध्यान रखना है कि वर्णानुक्रम पद्धति किसने अपनाई, कालक्रमण पद्धति किसने अपनाई और किसने जो है आपका विधेयवादी पद्धति अपनाई। और विधेयवादी पद्धति को सर्वश्रेष्ठ पद्धति माना जाता है, तो कौन ऐसा विद्वान रहा जिसने इसको चलाया, ये प्रश्न हो गया। फिर इसके बाद पहुंचेंगे आप आधुनिक, ये जो आपका आदिकाल है, या यूं कहें कि नामकरण किसने किए, है ना, साहित्य इतिहास लेखन में ये चीज आ जाएगी देखना कि किस काल को किसने क्या नाम दिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहां से आपको एक या दो प्रश्न डेफिनेटली रखे जाते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर में आपने ये चीजें देखी होंगी। आदिकाल नामकरण की दृष्टि से सबसे ज्यादा विवादास्पद काल रहा है, तो आदिकाल के बारे में कौन कौन से विद्वान किस काल को क्या नाम देते हैं, ये चीज आप डेफिनेटली पढ़ के जाइए, ठीक है। आदिकाल के अलावा रीतिकाल को जो नामकरण दिए गए हैं, दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो नामकरण की दृष्टि से पूछा जाता प्रश्न है वो रीतिकाल है, वहां से भी आपको कुछ चीजें ध्यान में रखनी है। तीसरा, इसके बाद जो अगली महत्वपूर्ण चीज आती है, एक चीज जो मैं आप सबके लिए ये कहना चाहूंगा, जितने भी आपके काल विशेष रहे हैं, चाहे वो आधुनिक काल हो चाहे कुछ दूसरे रहे हों, उनकी जो थोड़ी थोड़ी विशेषताएं हैं, हर एक काल विशेष की अपनी एक महत्वपूर्ण विशेषता है। आदिकाल में देखेंगे भारतेंदु और द्विवेदी युगीन की विशेषताएं आपको बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं, तो विशेषताएं हर एक काल की पढ़नी है। आदिकाल की भी बहुत बार पूछी जाती है, देखना राष्ट्रीयता का जिसमें अभाव आपको देखने को मिलता है, ये बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको भी आप ध्यान रखिए। ये था आपका आदिकाल के नामकरण, ना सिर्फ आदिकाल बल्कि साहित्य इतिहास लेखन, नामकरण इत्यादि, और समय सीमा भी इसी में आपने ऐड कर लेनी है कि हर एक काल की, आधुनिक काल तक की भी, समकालीन कविता तक क्या, हर एक का काल का जो समय है वो आपको पता होना चाहिए, है ना। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ही आपने पहले चार खंडों का याद रखना है, फिर आधुनिक काल के आगे जो काल आते हैं उनके तो सर्वमान्य मत के अनुसार ही आपको चलना है कि अठारह सौ सत्तावन के बाद आपका भारतेंदु चला, भारतेंदु के बाद द्विवेदी चला, द्विवेदी के बाद कुछ छायावाद चला, छायावाद के साथ साथ चली हालावाद, मासलवाद, और साथ ही साथ यहाँ पर चला आपका जो राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा, उसके बाद चली आपकी प्रगतिवाद। ये जो काल विशेष है ये भी इसी में ही आपको ध्यान में रखना है। एक प्रश्न यहां से डेफिनेटली पूछा जाता है, ठीक है। ये चीज आपने कर ली। सबसे पहले पकड़ेंगे आप आदिकाल को। आदिकाल में कुछ मत कीजिए, सिंपली रचनाओं को ही याद रखना है लास्ट के दिनों में। अब अपभ्रंश साहित्य में कौन कौन से आते हैं वो चीज याद रखना है। स्वयंभू, देवसेन हो गया, पुष्पदंत हो गया, उनको आप थोड़ा थोड़ा पढ़ के जाइए, वहां से एक आधा प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछा जाता है। जो इंदु हो गया, उनकी रचनाओं को बहुत बार पूछा जाता है। राम सिंह हो जाए, उनकी रचनाओं को पूछा जाता है, ठीक है। दूसरे नंबर पर यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो है रासो साहित्य। रासो साहित्य से आपको एक प्रश्न डेफिनेटली पूछा जाता है, देखना, उसको भी ध्यान रखना है। फिर सिद्ध साहित्य, सिद्ध साहित्य के जो रचनाकार रहे हैं चार पांच, उनको ही ध्यान रखना है। सिद्धों की संख्या से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है, नाथों से भी आपको इतना सा ही प्रश्न बनता है। सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य और जैन साहित्य, चरित काव्य सबसे ज्यादा किसमें लिखे गए? जैन साहित्य में रचे गए। तो ये कुछ एक हिंदी साहित्य के आदिकाल से आपको टॉपिक्स हैं जिनके बारे में आपको सिर्फ रचनाओं के बारे में थोड़ी थोड़ी चीजें याद में रखनी है। इनको पढ़ के आप लास्ट के टाइम में इनको एक बार जरूर रीड कीजिए, डेफिनेटली यहां से एक प्रश्न पूछा जाता है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आदिकाल में एक चीज और थी, वो है आपका आदिकालीन जो गद्य साहित्य है। गद्य साहित्य में सिर्फ तीन चीजें आती हैं आप चार, है ना, उद्योतन सूरी की कुवलयमाला कथा, राउल वेल रोड़ा कवि की, इसके अलावा वर्णरत्नाकर ज्योतिरीश्वर ठाकुर की और दामोदर शर्मा का जो उक्ति व्यक्ति प्रकरण है। ये चार रचनाएं ही आपको पूछी जाएंगी और सिंपली ऐसे ही प्रश्न आपको यहां पर पूछा जाएगा कि किसने कौन सी रचना रची है, सिंपल सा यही प्रश्न। इसके अलावा लौकिक साहित्य रचा गया तो वहां पर एक ही रचना है ढोला मारूरा दूहा, बस आदिकाल से आपको यही याद रखना है। इसके अलावा दो और नाम आते हैं आदिकाल में, वो हैं कौन कौन, अमीर खुसरो और विद्यापति। उनके बारे में क्या चीजें बनती है वो भी आप थोड़ा सा पढ़ के जाइए और बाकी सारा का सारा आदिकाल आपका यहाँ पर समाप्त हो जाता है।
फिर जैसे ही आदिकाल खत्म हो जाएगा, आप पहुंच जाएंगे भक्ति काल की ओर। भक्ति काल के जो चार स्तंभ है उनको ही याद रखना है, सूर, जायसी और कबीर, तुलसी। इनके बारे में आपको सिंपल सिंपल सी चीजें याद रखनी है। दूसरी चीज और एक आप रखेंगे भक्ति काल में याद, जितने भी संप्रदाय आते हैं, है ना, उन संप्रदायों के बारे में आपको थोड़ी थोड़ी चीजें ध्यान में रखनी है। सबसे पहले आपकी इसमें निर्गुण संत कवि आएंगे। निर्गुण संत कवियों के नाम आपको जरूर याद रखने हैं कि कौन कौन से निर्गुण संत कवि आते हैं। दूसरे नंबर पर आपका सगुण काव्यधारा के अंतर्गत आ जाएंगे, वो बात की बात है, लेकिन पहले आपको निर्गुण संत कवि, फिर जो सूफी कवि हैं वहां से आपको बहुत ज्यादा प्रश्न बनते हैं देखना। सूफी काव्यकृतियां चाहे आपका प्रारंभिक रही हो, वहां से डेफिनेटली प्रश्न बनता है। फिर इसके अलावा सूफी कवियों की जो प्रमुख रचनाएं हैं बाद वाले, उनसे भी एक प्रश्न बनता है। और जायसी, जायसी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पद्मावत जो है वहां से भी प्रश्न बनता है। पद्मावत के जो प्रतीक हैं वहां से भी आपको एक बार उसको पढ़ के जरूर जाना है। फिर अगर हम कबीर की बात करें, कबीर से रिलेटेड आपने बहुत कुछ अभी तक पढ़ लिया है, उसको पढ़ने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, है ना, वो आप सब लोग जानते हैं। बस सिंपल सा ऐसा याद रख लीजिए कि कौन से आपके संत कवि हैं जिनकी गिनती संत काव्यधारा के अंतर्गत होती है ज्ञानाश्रयी शाखा में, वो इंपॉर्टेंट है, वहां से प्रश्न आपको डेफिनेटली बन सकता है। और आपने देखा होगा ऐसे प्रश्न बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, खासकर LT Commission की परीक्षा में, कि कौन सा कृष्ण कवि है, कौन सा राम कवि है, कौन सा निर्गुण है, कौन सा सगुण कवि है। ये चीज आपको डेफिनेटली ध्यान में रखनी है। इसके बाद जो दूसरे नंबर पर आपका एक और चीज आती है वो है आपका सूफी। सूफी में मैंने आपको बता दिया कि कौन कौन से ध्यान रखने हैं। फिर अगली जो बात आती है वो आती है सगुण में। सगुण में आप जरूर पढ़ के जाइए आपका जो आलवार संत हैं। आलवार संतों के बारे में आपको कुछ चीजें ध्यान में रखनी है, जैसे इनकी संख्या कितनी है, इनका संबंध कहां से था और ये किस भाषा में इन्होंने अपनी भक्ति की है। ठीक है, ये चीज आप ध्यान रखिए। एंड साथ ही साथ सगुण के अंतर्गत जो मैंने आपको पहले ही कहा कि जो चार प्रमुख संप्रदाय हैं, पहले तो वो याद रखने हैं। फिर आपका जो राम काव्य है, राम काव्य में तुलसीदास को पढ़िए। तुलसीदास की रचनाएं बारह रचनाएं थी, छह ब्रज में, छह अवधि में। याद रखने की ट्रिक क्या है, पहले ही आपको मैं बता चुका हूं, उसको आप फॉलो कीजिए। एक बार फिर से उसको पढ़ डालिए तुलसीदास की रचनाओं को, कि उसके प्रकारों से भी प्रश्न बनेगा कि कौन सा गीति काव्य है, कौन सा उसका जो आपका प्रबंध काव्य है, कौन सा मुक्तक है। यहां से डेफिनेटली एक प्रश्न बनेगा ही बनेगा तुलसीदास से। सामान्य परिचय भी तुलसीदास का ध्यान में रखना है। बाकी जो राम कवि हैं उनके बारे में भी थोड़ी थोड़ी चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ये चीजें आप कर लीजिए। फिर पहुंचेंगे आप अपना सगुण काव्य कृष्ण, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट है कृष्ण काव्य यहां पर भक्ति काल में। कृष्ण काव्य के रिलेटेड जितने भी आपके संप्रदाय हैं उनको याद कर लीजिए। हरिदासी हो गया, राधा वल्लभ हो गया, वल्लभ संप्रदाय हो गया, बहुत सिंपल है ये, ज्यादा मुश्किल नहीं है, है ना। दूसरा, इनके अंतर्गत आने वाले कौन कौन से कवि हैं, सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या है, अष्टछाप के कवि हैं जो वल्लभ संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं। वहां पर भी ये याद रखना है अष्टछाप की स्थापना कब हुई, अष्टछाप में कौन सा है कौन सा नहीं है, कौन सा वहां पर इसका विठ्ठलनाथ का शिष्य है, कौन सा वहां पर आपके जो है सूरदास का, सॉरी वल्लभाचार्य का शिष्य है। ये चीज आपको डेफिनेटली पूछी जाती है, तो इसको भी याद रखना है। यहां पर आपका जो ये जो भक्ति काल है, जो सगुण काव्य है और प्रमुख संप्रदाय रहे हैं, ये प्रश्न कहीं ना कहीं आपका हेल्प करेगा। इसके अलावा आप एक चीज और देखते हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, संप्रदाय निरपेक्ष दो कवि आते हैं। यहां पर किस किस को आपने याद रखना है, एक आपका मीरा हो गया, दूसरा रसखान हो गया। इन दोनों से भी आपको कुछ चीजें पूछी जाती है, तो मीरा रसखान की रचनाओं को पढ़ के जरूर जाना है। साथ ही साथ इसके बाद भक्तिकालीन जो गौण साहित्य है, ये देखा होगा आपने कि ये भी बहुत बार पूछा गया है। तो गौण साहित्य में किन किन को याद रखना है, जैसे आपके रहीम दास हो गए, मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम वही आता है इसमें, जिसको हम दरबारी कवि भी कहते हैं, उनको पढ़ के जाना है। भक्तिकाल लगभग आपका यहीं पर खत्म हो जाता है। लेकिन इसके अलावा आप देखते हैं कई बार भक्तिकालीन गौण कवियों में आपका जो नीति काव्य है बनारसी दास जैन का, उसके बारे में भी पूछा जाता है, लेकिन उनकी सबसे इंपॉर्टेंट कृति हम सब लोग जानते हैं वो है अर्ध कथानक। तो इसको रखना है आपने याद। एक और चीज ये है इंपॉर्टेंट है ना। फिर जो अगला आता है आपका भक्तिकाल, लगभग आप यहीं तक स्टॉप कर लीजिए। तीसरे नंबर पर आपका रीतिकाल आएगा। रीतिकाल से सबसे पहली बात तो यही आपने याद रखना है कि रीति सिद्ध, रीतिबद्ध और रीति मुक्त कवि कौन कौन से हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, इनको याद रखना बहुत ही ईजी है। I think आप सब लोगों ने इन चीजों को पढ़ लिया होगा और इनके बारे में आपको थोड़ी सी चीजें ध्यान रखना है। रीतिकाल के प्रवर्तक के बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है, बहुत बार पूछा गया है कि रीतिकाल का प्रवर्तक किसने किसको माना है। ये प्रश्न डेफिनेटली आपको ध्यान में रखना है। फिर रीतिबद्ध कौन सा है, रीतिबद्ध आपको सब लोगों को पता है। रीति सिद्ध आपको पता है कि सिर्फ और सिर्फ बिहारी का प्रमुखता से नाम लिया जाता है। रीति मुक्त में आपने देखा है घनानंद के बारे में, तो सबसे इंपॉर्टेंट नाम तो वही है घनानंद। ठीक है, ये चीज भी आपने ध्यान में रखनी है। यहां से आपको डेफिनेटली एक प्रश्न बनता ही बनता है। यहां पर देव को जरूर याद रखना है, घनानंद को जरूर याद किए, बिहारी को याद रखना है। बिहारी सतसई पर टीका किसने लिखी, इंपॉर्टेंट टीका किसने लिखी, ये प्रश्न आपको बनेंगे। बाकी रीतिबद्ध में आप जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज रखेंगे वो है आपका जो आपका केशव दास से लेकर के चिंतामणि त्रिपाठी भूषण हो गया है ना, इन नामों को आपको जरूर याद रखना। भिखारी दास मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है ना, पद्माकर, जसवंत सिंह, इनकी कुछ एक रचनाएं वो आपको डेफिनेटली याद रखनी है। और मैंने आपको पहले भी कहा है कि रीतिबद्ध काव्यधारा के जो गौण कवि है उनकी रचनाओं को भी लगातार परीक्षा में पूछा जाता रहा है, तो एक बार आप उनको भी नजर दौड़ाइए। यहां पर आपका रीतिकाल खत्म हो जाएगा। फिर रीतिकाल से आप बढ़ेंगे आधुनिक काल की ओर। आधुनिक काल में सबसे पहली बात आपने यही करनी है कि किस युग का कौन सा कवि रहा है। ऐसा प्रश्न आपको तीन से चार प्रश्न ऐसे पूछे जाते हैं कि आपको ध्यान में क्या रखना है कि आपने देखा होगा भारतेंदु मंडल के कवि कौन सा है, द्विवेदी युग में कौन कौन से कवि आते हैं, तो ये चीज आपको डेफिनेटली याद रखनी पड़ेगी। सबसे पहले समय सीमा मैंने आपको पहले ही याद रख ली कि बता दी कि ऐसे भी प्रश्न पूछा जाएगा कि किस युग का समय कब से कब तक रहा है। फिर दूसरे नंबर पर कौन सा कवि किस युग का है, ये प्रश्न आपको बनते हैं तीन से चार। ऐसे प्रश्नों को आपको याद में रखना है। भारतेंदु मंडल के आप सब लोग जानते हैं, बद्रीनारायण चौधरी, प्रेमघन, भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, राधाचरण गोस्वामी, राधा कृष्ण दास, है ना, जगमोहन, ठीक है, ये नाम आपने याद रखने हैं। द्विवेदी युग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहां पर द्विवेदी मंडल और द्विवेदी मंडल के बाहर के जो कवि रहे हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न आपको ध्यान में रखना है। जहां पर महावीर प्रसाद द्विवेदी, मैथिली शरण गुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, श्रीधर पाठक, रामनरेश त्रिपाठी, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, रामचरित उपाध्याय, है ना, रायदेवी प्रसाद पूर्ण, ऐसे जो नाम है, लोचना प्रसाद पांडे, मुकुटधर पांडे वगैरह वगैरह जो रहे हैं, इन सब के बारे में आपको ध्यान रखना है कि ये क्या है, आपके द्विवेदी युगीन कवि हैं। फिर छायावाद के तो आप सब लोग जानते हैं, छायावाद में भी बृहदत्रयी, लघुत्रयी, ये साथ में याद रखने हैं। छायावाद के समांतर चलने वाली कौन सी धारा थी, हालावाद था, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्य धारा थी, साथ ही साथ मांसलवाद रहा। यहां से भी आपको डेफिनेटली प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन सा किस वाद के अंतर्गत आता है, ठीक है। यहां से आपको सिंपली रचनाएं और दूसरा कौन सा किस वाद के अंतर्गत आता है ये याद रखना है। प्रगतिवाद में कौन कौन से आते हैं ये याद रखना है। प्रयोगवाद का प्रवर्तन किसने किया है वो याद रखना है। और साथ ही साथ तार सप्तक का प्रकाशन किसने किया, कब कब तार सप्तकों का प्रकाशन हुआ है, ये चीज भी आपको पूछी जाती है। एक बार इसको भी लास्ट में देख लीजिए। सिंपली आपने रीड करना है इन चीजों को। फिर आता है आपका सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर आधुनिक काल के लास्ट में समकालीन कविताएं। समकालीन कविता में आप देखेंगे जो भी आंदोलन रहे, चाहे आपका उसमें अकविता आंदोलन रहा हो, नई कविता आंदोलन रहा हो, नकेनवाद रहा हो, इन सब के बारे में या तो इनका जो वर्ष रहा है उसके बारे में आपको ध्यान रखना है, या फिर कि इनके अंतर्गत कौन कौन से कवि आते हैं, ये चीज आपने ध्यान रखनी है कि किसने इसका प्रवर्तन किया, ठीक है, ये चीज भी आपको ध्यान में रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न यहां से भी बनता है। समय सीमा तो आपको चलिए याद ही रखनी है। साठोत्तरी कविता का सबसे प्रमुख कौन सा है, समकालीन में कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हिंदी गजल के जनक कौन रहे, हिंदी नवगीत विधा के जन, जनक कौन रहे, नवगीत विधा के अंतर्गत कौन कौन से कवि आते हैं, उनको भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो यहां पर आपका हिंदी कविता वाला जो पोर्शन है और जो प्रमुख चीजें हैं वो खत्म हो जाएंगी। दूसरी चीज इसके अलावा जो बचता है वो है आपका जो गद्य विधाएं हैं। गद्य विधाओं से लगभग पंद्रह से बीस से ज्यादा प्रश्न आपको बनेंगे देखना। हर एक विधा से आपने लास्ट टाइम भी देखा होगा, निबंध विधा से प्रश्न पूछे गए हैं, आलोचना विधा से, उपन्यास से, कहानी से, है ना। यहाँ एक बार आप इनको चाहे लूसेंट सामान्य हिंदी की बुक से ही पढ़ डालिए, लेकिन एक बार आपको मेन मेन जो राइटर हैं उनके बारे में, उनकी जो विधाएं हैं वो जरूर याद रखनी है। यहां पर सिंपली यही चीज मैं कहूंगा कि विधाएं जरूर आपने टच करनी है, खासकर जो गौण विधाएं हैं जिनको हम कथित गद्य कहते हैं, आत्मकथा से लेकर के डायरी, साक्षात्कार तक या गद्य साहित्य तक, वो सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। वहां से आपको हर विधा से एक आधा प्रश्न डेफिनेटली पूछा जाता है, उस वाले प्रश्न को आपने स्किप नहीं करना है मेरे अनुसार, ठीक है।
फिर यहाँ पर आपका जो काव्य जो पहले का प्रारंभिक रहा, मतलब आधुनिक काल तक जो आपकी काव्य रहा और गद्य साहित्य रहा, सारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद आपने बढ़ना है पाश्चात्य और भारतीय काव्यशास्त्र की ओर। भारतीय काव्यशास्त्र से आपको प्रमुख जो छह संप्रदाय हैं उनके प्रवर्तकों के नाम याद रखने हैं। सबसे ज्यादा जो फोकस आपको रखना है वो है आपका रस संप्रदाय। रस संप्रदाय के बारे में उसके प्रवर्तक कौन रहे, उसकी जो ये क्या कहते हैं उनको कि आपको उसको सबसे ज्यादा ये रस सूत्र जो रहा उसकी व्याख्या किसने की, ये प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछा जाता है। जो चार उसके व्याख्याकार रहे हैं उनके बारे में, फिर रस के जो अवयव हैं, रस के जो अंग हैं, उनके बारे में भी आपको ध्यान में रखना है, है ना। फिर दूसरी चीज यह आएगी कि जो विभाव अनुभाव हैं ये क्या हैं, है ना, कि कितनी इनकी संख्या रही है, ये चीज भी आपको याद रखनी है। और रससूत्र मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना, इसमें साहित्य की जो अवधारणा आती है, साधारणीकरण की जो अवधारणा आती है, ये किसने दी है, इसके बारे में भी आपको कुछ चीजें याद रखनी है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपका रससूत्र। बाकी जितने भी आपके सिद्धांत आते हैं, चाहे ध्वनि सिद्धांत आ गया, वक्रोक्ति आ गया, उसके बारे में आपने सिंपल सा इतना याद रखना है कि उसके प्रवर्तक कौन है। मेन चीज भारतीय काव्यशास्त्र में आपको ये याद रखनी है। फिर दूसरी चीज जो सबसे सिंपल चीज है वो यही कि जितने भी आपके पाश्चात्य सॉरी भारतीय काव्यशास्त्री आचार्य रहे हैं, उनमें से जो प्रमुख प्रमुख नाम है, उनकी कौन कौन सी जो प्रमुख कृतियां हैं, है ना, उसके बारे में आपको डेफिनेटली याद करके जाना है कि उन्होंने कौन कौन सा साहित्य इतिहास ग्रंथ रचे हैं। यहां से एक प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछा जाता है, तो ये चीज भी ध्यान रखना, साहित्य इतिहास ग्रंथ किस ग्रंथकार ने रचा है, खासकर भारतीय साहित्य शास्त्र में। दूसरे नंबर पर आप आ जाएगा फिर पाश्चात्य काव्यशास्त्र। पहली बात पाश्चात्य काव्यशास्त्र से मैंने पहले ही बता दिया है कि आपके जो प्राचीन लेखक रहे हैं पाश्चात्य चिंतक, उनके बारे में याद रखना है, होमर, हैसियट से लेकर के आपके प्लेटो, अरस्तु तक, ठीक है। एंड इसके अलावा जो मध्यकालीन भी इसी में आ जाएंगे, मध्यकालीन आपका वर्ड्सवर्थ वगैरह वगैरह, उनको आपने डेफिनेटली देखना है। प्राचीन से एक रचना आपको जरूर पूछी जाती है, वो भी ध्यान रखना है। साथ ही साथ आपके जो मध्यकालीन आते हैं, मध्यकालीन कवियों में भी आपको वर्ड्सवर्थ हो गया, इलियट हो गया, और दूसरे जो महत्वपूर्ण नाम है ड्राइडन हो गया या कुछ और हो गया, है ना, कॉलरिज हो गया, उन्होंने क्या क्या चीजें कही हैं वो चीज भी आपको ध्यान में रखनी है, और उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो भी ध्यान में रखनी है। फिर पाश्चात्य काव्यशास्त्र में जो प्रमुख वाद आते हैं, वादों से रिलेटेड एक प्रश्न और आपको बनेगा। वाद जो जैसे कलावाद हो गया, मार्क्सवाद हो गया, प्रतीकवाद हो गया, ये कहां से चले इसके बारे में भी, और कौन कौन से जो राइटर हैं, कौन कौन से जो चिंतक हैं जो इन वादों के अंतर्गत आते हैं, ये प्रश्न भी एक और महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा पाश्चात्य चिंतकों से। फिर जो प्रमुख घोषणाएं रही आपके पाश्चात्य काव्यशास्त्र में कि किसने माना लेखक की मृत्यु हो चुकी है, किसने माना जो है ईश्वर की मृत्यु हो चुकी है, एक ऐसा प्रश्न भी बन सकता है। और दूसरा तो रचनाएं तो आपको हर जगह से याद रखनी पड़ेगी, जैसे देरीदा की कौन सी है है ना, या फिर आपका लोंजाइनस कौन सा रहा, हॉरेस कौन की रचना कौन सी मानी जाती है, ये सब चीजें आपको थोड़ा थोड़ा ध्यान रख के जाना है पाश्चात्य काव्यशास्त्र से। और पाश्चात्य काव्यशास्त्र मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको आप देखिए, जरूर देखिए। ये जो, जो इस तरीके से एक आपका वाद से रिलेटेड प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, दूसरा आपको रचना से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाएगा, एंड थर्ड आपकी जो प्रारंभिक रचनाकार रहे हैं उनके बारे में आपको पूछा जाएगा सामान्य सा कि वो किस तरीके के राइटर रहे हैं, कौन इसमें हास्य व्यंग्यकार रहे हैं या कुछ और रहे हैं, ये चीज आपको डेफिनेटली पूछी जा सकती है, तो इसको आप ध्यान में रख लीजिए, है ना। इतनी सी चीजें आपको डेफिनेटली याद रखनी है भारतीय काव्यशास्त्र और पाश्चात्य काव्यशास्त्र से। फिर आता है आपका व्याकरण। तो व्याकरण से बहुत ही सामान्य सी चीजें हैं, वो आपने पहले से पढ़ ली हैं। तो हिंदी साहित्य से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, मुझे लगता है इन इन टॉपिक्स को आप एक बार जरूर देखिए। और भारतीय काव्यशास्त्र में एक इंपॉर्टेंट चीज छूट गई थी, वो था आपका कि काव्य हेतु, काव्य लक्षण और काव्य प्रयोजन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहां से भी एक प्रश्न पूछा जाता है, खासकर काव्य प्रयोजन से रिलेटेड आपने देखना। यहाँ पर जो भारतीय चिंतक क्या कहते हैं, यहाँ पर जो आपके आधुनिक हिंदी के लेखक कौन कहते हैं, क्या कहते हैं, ये प्रश्न डेफिनेटली पूछा जाता है। तो एक प्रश्न आप ऐसा जरूर पढ़ के जाइए, किसने माना कि कविता परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, किसने माना कि कविता जो है ये हमारा क्या है, संकल्पनात्मक अनुभूति है, है ना। ये चीजें आपको डेफिनेटली पूछी जा सकती हैं, है ना, और पूछी जाती रही हैं, इसको भी आपने ध्यान में रखना है। तो ये थे कुछ एक महत्वपूर्ण टॉपिक्स जिनको पढ़ के आपको जरूर जाना है, है ना। तो अगर इसमें कुछ चीजें छूट गई होंगी तो आप उनको भी साथ में याद कीजिए। एंड आप सब लोगों की तैयारियां मैं समझता हूं बहुत ही ज्यादा बेहतरीन तैयारियां हैं, और आपका अब जो समय आ गया है इन उन तैयारियों को, अपनी जो भी आपने अभी तक पढ़ा है उसको, उस प्लान को एग्जीक्यूट करने का। और यहाँ पर आपके पास एक बहुत ही बेहतरीन मौका है कि जो भी चीज़ें अभी तक आपने पढ़ी है उनको आप परीक्षा में सही तरीके से अटेम्प्ट कीजिए और बिल्कुल आराम से कीजिए। Hindi sahitya warta परिवार की तरफ से आप सब लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आपका एग्जाम अच्छे से होगा एंड भविष्य के लिए भी आप सब लोगों के लिए बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। Thank you, thank you so much, wish you all the very best.